दोस्तों Bruce Lee के बार में तो आप सबी जानते होंगे लेकिन उनकी एक खासियत है जो साथ आप नहीं जानते होंगे Bruce Lee एक Hong Kong American actor, director, martial artist, martial art instructor और philosopher वे जित कुंडो के founder भी थे उसलिए इतने तेजस है कि पिक्चर की शूटिंग के वाक्त स्लो कैमराज का इस्तिमाल करना पड़ता था ताकि उनकी हरकतों को देखा जा सकते हैं Martial art की दुनिया में वे एक नामचीन ब्यक्ती थे ये खासियत उनको सबसे अलग करती है दूस्तों क्या आपको पता है कि बिलिया की और बच्पन में ही अपनी मा को देखकर म्याव करती है जिससे वे बता सके कि उसे भूख लगी है लेकिन बड़े हो जाने पर बिलिया कभी भी एक दुश्यों के म्याव नहीं करती है पर अकेले में वह इंसानों के सामने कर लेती दोस्तों क्या आपको पता है कि फ्रांस में मौजूद पैसेज डू गोश सड़क दुनिया के सबसे खतरनाक सड़कों में से एक है क्योंकि यह दिन में दो बार पानी में गायब हो जाते हैं और अगर कोई इंसान सड़क में जारा हो उसी वक्त पानी आ जाया तो उसके लिए सड़क के किनारे में खंबे लगाए गया है जिसको पकड़ का इंसान तो बच सकता है लेकिन गाड़ी को बचाया नहीं जा सकता है जोस्तों क्या आपको पता है कि डॉल्फिन्स जोकी दुनिया का सबसे बुद्धिमान जीयों में शिरेक है लेकिन एक अधेयन के अमेजन के नदी में पाये जाने वाले पिंक डॉल्फिन जीने बोटो डी बोटो भी कहा जाता है इनकी दिमा की छमता इंसानों से भी 40% ज्यादा होती है दोस्तों क्या आपको पता है। जर्मनी में मेडको को सड़क पार कराने के लिए सड़को पर दिस dual भी वस्था कि आती है। यहां सड़को के किनारे ढड़ा बना कर बाल्टी रखिया। जो मेड़क जब सड़क पार करने के कोशिच करते हैं तो इस बालटी में गिड़ जाते हैं जी हाँ दोस्तो इसका उपयोग हुआ अपने स्टाफ को secret और silent message भेजने के लिए करती है example के लिए यदि वह किसी अतीती से बात करना समाप्ट कर लेती है तो वह उसे एक हाथ से दूसरे हाथ में ले जाएगी और उनके सहयोगी बिनम्रता से बातचीत समाप्ट कर देंगे यदि वह अचानक बातचीत समाप्ट करना चाहती है तो वह अपना बैक जमीन पर रख देगी इस तरह हुआ अपने handbag को एक body language communication device की तरह इस्तिमाल करती है दोस्तो क्या जैनकारी आपको पहले से पता थी है अगर नई थी तो comment box में जरूर लिके और ऐसे amazing वीडियो देखने के like, share और subscribe जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो दोस्तो क्या आपको पता है दक्षिन परसांत महासागर में एक अंत्रिक्ष यान कबरिस्तान है जिसे point nemo के नाम से जना जाता है यह 300 से अधिक अंत्रिक्ष यान और संबनित अंत्रिक्ष मलवे का घर है जिसमें MIR अंत्रिक्ष स्टेशन भी शामिल है जो रूसी अंत्रिक्ष यात्यों दोड़ा ग्रहों की कक्छा में पहली बारी कट्टी की गई वस्तु है दोस्तो क्या यह जनकारी आपको पहले से पता थी अगर नहीं थी तो comment box में जरूर लेके और ऐसे amazing वीडियो देखने के लिए लाइक, share और subscribe जरूर करे मिलते हैं अगले वीडियो दोस्तो क्या आपको पता है कि ब्रॉकली जो हम लोग सब्जी में यूज करते हैं वो एक man-made food है ब्रॉकली को छटी सताबदी इसापुर्व के आसपास जंगली गोभी के पौधों के भी selective breeding के वर्सो बाद तयार किया गया है क्या ब्रॉकली के बारे में ये जनकारी आपको पहले से पता थी दोस्तो क्या आपको पता है कि जापान की टोकियो में एक हैजोग काफे है आप इस पर्टिष्ठान में जा सकते हैं और अंदर जाने के लिए 1,000 एन का भुक्तान कर सकते हैं एक कैपुचीनो खा सकते हैं और कुछ एमेजिंग हैजोग के साथ खेल सकते हैं और उने गले भी लगा सकते हैं मैं आपको बता दू कि एक हैजोग एक Spiny Mammal होता है जो कि Erynashini Favsup Family का एक Species होता है दोस्तों क्या आपको पता है कि अब तक खोजा गया सबसे छोटा डैनासूर केवल 16 इंच लंबा है चीन में खोजा गया माइक्रो रैप्टर सबसे हाल के डैनासूर खोजों में से एक और यह आप तक की सबसे छोटी डैनासूर अधिकांस नमूने जो पाए गया हैं वे भी पूरी तरह से बिक्सित हो चुके हैं इसलिए बेबी माइक्रो रैप्टर और भी छोटे होते हैं तो दोस्तों क्या है डैनासूर के बारे में आपको जैनकारी पहले से मालूम थी अगर नहीं थी तो कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिए और ऐसे किंग जोर्ड ने अठारावी सताब्दी में सभी कभूतुर के जूंड को क्राउन की शंपत्की घोशित कर दिया दोस्तों क्या है जैनकारी आपको पहले से पता थी अगर नहीं थी तो कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिया और ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के ल कर दोस्तों किंग तो किंग्यों थाय है जब थाय है